बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज एक इंतहाई अहम press conference D G I S P R की, जिसका वेट किया जा रहा था और finally that press conference was there. अब इसमें I would be very honest, press conference start होने से पहले मेरे माइंड में ये था कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी अभी जो रिसेंटली हमारे बॉर्डर्स को लेकर और हमारे इंटरनल मैटर्स को लेकर जो बहुत सारी स्टूपिड किस्म की एक एलामिया अमेरिका का और इंडिया का इकट्ठा आया कि जनाब टेररिज्म वहाँ से स्प्रेड होता है पाकिस्तान से और कंट्रोल करना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस नौ मई के गिर्द थी। दो केस के ऊपर सवाल फैसल साहब ने और कुछ और लोगों ने सवाल वो भी किए जो नौ मई से रिलेटेड नहीं थे, लेकिन ओवरऑल जो थी उसका एक पर्पस था कि अभी तक जो मुझे लगा कि सबसे बड़ी खबर थी इस सारी चीज़ के अंदर वो ये थी कि जनाब तीन अफसरान बशमूल एक लेफ्टिनेंट जनरल को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है और तीन मेजर जनरल और सात ब्रिगेडियर्स के ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई है। मतलब इंटरनल अकाउंटेबिलिटी जो थी फ़ौज के अंदर वो at the same time D G साहब कह रहे थे D G I S P R के हमने बड़े तहम्मुल का मुज़ाहरा किया कि हम नहीं चाहते थे कोई रैश किस्म का रिस्पांस दें और फिर वो सियासत का मौका मिले लोगों को एंड एवरीथिंग, और उसके बाद आ, पता नहीं कि ये लोग they were part of any plan और व्हाट, इसके ऊपर जवाब वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह आ जाएगा। लेकिन अभी उन्होंने नाम बताने से भी गुरेज़ किया और इनका जुर्म क्या था वो जुर्म बताने का भी एज सच गुरेज़ किया। अच्छा, यहाँ पर एक पॉइंट बहुत अहम है और वो सिद्दीक जान ने उसकी पॉइंट आउट किया था, वो पॉइंट कि जनाब अटॉर्नी जनरल ने Supreme Court में बताया था कि अभी तक किसी का ट्रायल नहीं स्टार्ट किया गया आर्मी कोर्ट्स में, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर। लेकिन D G I S P R ने आज अहमद साहब ने ये कहा है कि जनाब एक सौ दो अफराद का ट्रायल जारी है already. So this is very very important कि किस तरह हुकूमत के बिहाफ के ऊपर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान गुमराह कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, कि वहाँ पर वो फरमा रहे हैं कि जनाब कोई चक्कर नहीं है, अभी तक ट्रायल जारी स्टार्ट नहीं किया गया। और at the same time D G I S P R पूरी दुनिया के सामने जो इंतहाई अहमियत की हामिल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें आज वो कह रहे हैं कि जनाब एक सौ दो अफराद का ट्रायल जारी है। इसमें एक दो चीज़ें थी कि जो लोग भी इस सारे प्रोसेस को रोकने की कोशिश करेंगे, इसमें कोई खलल डालने की कोशिश करेंगे तो that would not be tolerated. इसको डी कोड करना बहुत आसान है सारी चीज़ों को, it's very easy to decode everything. इसमें जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का सबसे अहम सवाल था मेरे नज़दीक, जो सवाल हर पाकिस्तानी के ज़हन में था मुझ समेत, वो सवाल पूछने की जुर्रत की है जनाब इफ्तिखार शिराज़ी साहब ने। शिराज़ी साहब बहुत सीनियर आदमी और डॉन न्यूज़ के कॉरस्पॉन्डेंट हैं। उन्होंने सवाल पूछा कि जनाब जो बंदा भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, एक स्पेसिफिक जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात हो रही थी सारे कॉन्टेक्स्ट में, आ, उसका कोई भी किरदार हो, नौ मई के वाक़यात में हमने देखा कि अब डॉक्टर मुराद रास की एग्जांपल ले लीजिए, पहले एक वो फ़ोटो आई जिसके ऊपर डॉक्टर मुराद रास की कितनी कॉल्स को जोड़ा गया कि फ़लाँ बंदे कॉल्स की, फ़लाँ बंदे कॉल्स की। डॉक्टर मुराद रास ने pti छोड़ दी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उसके बाद उनको छोड़ दिया गया और वो अब नई इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ मिलकर सियासत कर रहे हैं। तो इफ्तिखार शिराज़ी साहब कहते हैं कि इससे इंप्रेशन ये जाता है कि ये बाय डिज़ाइन किया जा रहा है, कि बाय डिज़ाइन सब कुछ हो रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा सवाल था और मेरे नज़दीक इस सवाल का जवाब उतना जामे नहीं था जितना होना चाहिए था, बिकॉज़ ये बहुत सारे पाकिस्तानियों के माइंड में ये चल रहा है। लेकिन डीजी साहब ने इस पर कहा कि जी ये रूमर्स हैं और इस तरह के इस सवाल का जवाब खैर एंड में जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस के वसीम अब्बासी साहब के दो दफ़ा सवाल पूछने के बाद दे भी दिया गया DG ISPR की जानिब से कि अगर कोई साहब पार्टी छोड़ रहे हैं तो उनकी अपनी मंशा है, वो पार्टी छोड़े या ना छोड़ें, नौ मई के अंदर जो किरदार मुलव्विस हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। अब वेट करते हैं कि नौ मई में जितने लोग हैं उनको कैसे पहुंचाया जाता है, ये मुझे नहीं पता अभी, लेकिन मैंने कुछ दिन पहले ख़बर ज़रूर दी थी कि तब तब कोई गिरफ्तारियाँ हुई थी, तो तब मैंने एक ख़बर ज़रूर दी थी कि जनाब इन डेज़ टू कम वो लोग जो तहरीक इंसाफ छोड़ चुके हैं, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं, वो भी गिरफ़्तार होंगे। और वो आज उसकी कॉन्फर्मेशन आ गई DG ISPR के प्रेसर से कि जनाब वो लोग जो तहरीक इंसाफ छोड़ भी चुके हैं, वो किसी और पार्टी में भी चले गए हुए हैं, उन्होंने पार्टी से लाताल्लुकी का इजहार भी कर दिया, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाइयाँ आगे चल के होंगी, क्योंकि ये इंप्रेशन वाकई में बहुत ज़ोर पकड़ता जा रहा था कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे वो ड्राई क्लीन हो जाता है और उसके बाद ही गुड टू गो कि वो सियासत कहीं भी करता जाए। इसमें एक और चीज़ बहुत ज़रूरी है और उसके ऊपर बड़ा एम्फेसाइज़ किया है DG ISPR ने आज कि सानिहा नौ मई उस वक्त तक इंसाफ का मुंतज़िर रहेगा जब तक इसके मंसूबा साज़ों और सहूलतकारों को कैफरे किरदार तक ना पहुंचाया जाए। अगर ऐसा ना हुआ तो कल को कोई और सियासी गो गिरोह अपने मज़मूम मकासिद के लिए इस वाक़े को दोहराएगा। मतलब कल को मज़ीद किसी कोर कमांडर के घर पे हमला हो सकता है, बाकी जो बहुत सारे मकामात पर पाकिस्तान में हमला हुआ है वहाँ पर हो सकता है। सो इसके ऊपर एक चीज़ तो वो तय है कि देखिए, एक चीज़ भी अंडरस्टैंड कि DG ISPR ने कोई नाम नहीं लिया, but the whole press conference और इसका नौ मई का कॉन्टेक्स्ट रिवॉल्व्स अराउंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। एक चीज़ आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने से तय हो गई कि भाई कोई रियायत नहीं बरती जाएगी किसी भी बंदे के साथ, वो अपना बंदा हो, वो डिपार्टमेंट का अपना बंदा हो या वो सियासी जमात हो, अगर कोई एट फॉल्ट है तो उस पर कोई रियायत नहीं है, किसी के लिए कोई माफ़ी नहीं है। ओके, इससे आगे चलिए तो इसमें एक और चीज़ का जवाब बड़ा क्लियरली दिया DG ISPR ने, और उस चीज़ को पॉइंट को प्लीज़ समझिएगा, मैं बिटवीन the line जिस पे बात कर सकता हूँ लेकिन उसको समझिएगा कि बार बार कुछ लोग कह रहे हैं कि आज सवाल भी पूछा गया कि imran khan चाहते हैं कि वो D G I D G I पर सवाल पूछा किसी रिपोर्टर ने कि imran khan बार बार कहते हैं कि मैं इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहता हूँ, मैं आर्मी चीफ से बात करना चाहता हूँ।
सो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बेसिकली imran khan साहब की उस डिमांड का जवाब भी था। इसको उस एंगल से भी देखिएगा कि जो आज वाला प्रेसर था DG ISPR साहब का, imran khan साहब के उस दावे का या उस डिमांड का या उस ख्वाहिश का जवाब भी कंसीडर कीजिएगा कि जनाब अगर आपने बात करनी है, उन्होंने कहा जी हम नौ मई के बाद पंद्रह मई को भी एक चीज़ कह चुके हुए हैं, इस्टेब्लिशमेंट फ़ौज कह चुकी हुई है जनाब कि सारी सियासी जमातें बैठ कर बात करें जो पाकिस्तान के हक़ में इकट्ठे बैठे हैं ऑल that. सो ये आज फिर पैगाम दे दिया गया है कि जनाब आप लोग ख़ुद सारे आपस में इकट्ठे बैठे, मतलब कि इससे फ़ौज बिल्कुल बरीउज़्ज़िम्मा है सियासी एक्टिविटी से। imran khan साहब से भी बात करनी है तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बात करें, ज़रदारी साहब बात करें, फ़ज़लुर रहमान साहब बात करें, सियासी जमातें आपस में बैठ के बात करें, आर्मी चीफ बात नहीं करेंगे। इसका मतलब एक ये भी है। लास्ट पॉइंट जो बड़ा इंपॉर्टेंट था, एक रिपोर्टर ने सवाल किया वो भी, और वो सवाल ये था कि जनाब इसकी आड़ के अंदर, नौ मई के आड़ के अंदर बहुत सारे लोग अपना स्कोर सेटल कर रहे हैं। उन्होंने मिसाल दी सियालकोट में तहरीक इंसाफ के उस्मान डार और उमर डार की वालदा वाले इंसिडेंट की। इस तरह के बहुत सारे इंसिडेंट रिपोर्ट हुए हैं। उस पर चौधरी साहब ने कहा, DG ISPR ने कहा कि जनाब कोई भी एजेंसी अगर इसको गलत इस्तेमाल कर रही है तो उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। तो सर मेरा सवाल ये है कि उसके ऊपर अकाउंटेबिलिटी कौन करेगा? मैं बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं रखता, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे इतनी ज़रूर आपको बता सकता हूँ कि कुछ मकामात के ऊपर पुलिस ने लोगों को हरासा किया है नाइन्थ मई के अंदर, और उसके बाद उनको छोड़ भी दिया गया, उनका कोई लेना देना भी नहीं था, वो उन शहरों में भी मौजूद नहीं थे। वो कैसे छोड़ा गया कैसे नहीं छोड़ा गया वो डिटेल्स मेरे पास हैं, I can provide those details if needed. तो इसमें I can tell you for for sure कि इसमें सियासी स्कोरिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। लोग यहाँ तक कि एक हल्के का M P M N A pad के ऊपर लिख कर दे देता है कि जी फ़लाँ बंदा जो है वो तहरीक इंसाफ से लाताल्लुकी का इजहार कर चुका है, लिहाजा इसको ना पकड़ा जाए, और उनको नहीं पकड़ा जाता। सो इसके ऊपर पॉइंट स्कोरिंग पुलिस को इस्तेमाल करते हुए सियासी जमातें कर रही हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बदनाम इस्टेब्लिशमेंट हो रही है कि जी नौ मई के लेकर प्रेशर बहुत है। पुलिस वाले आके कहते हैं जी हम पे जी प्रेशर बहुत है, ऊपर से बहुत प्रेशर है, और ऊपर से पता चलता है कि जी कोई हारा हुआ एम पी है, कोई हारा हुआ काउंसलर है, कोई हारा हुआ चेयरमैन है, और उसका जमात उसका ताल्लुक हुक्मरान जमात से है, तो वो पूरा पूरा प्रेशर असर्ट कर रहा है और लोगों को पॉलिटिकली विक्टिमाइज़ कर रहा है। सो इसके ऊपर भी एस्टैब्लिशमेंट को क्लियर कट स्टांस लेना चाहिए कि भाईजान हमें जो बंदा चाहिए हम स्ट्रेट अवे उनकी फ़ोटो में देकर गिरफ्तार पुलिस कर रही है उनको, not all this कि ये जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है we are not part of it. आज काफ़ी हद तक क्लैरिफाई किया गया, लेकिन इसके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाकायदा कैटेगोरिकली इसको डिस्करेज किया जाना चाहिए। एंड में मुझे लगता है कि imran khan साहब की तमाम डिमांड्स का जवाब आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में दे दिया गया है कि अगर कोई इससे हल निकलना है तो वो सियासी हल निकलना है, सियासी हल के अलावा कोई हल नहीं है। ह्यूमन राइट्स वायलेशन के ऊपर उन्होंने कहा जी कि टोटल प्रोपोगंडा है, लेकिन मैं उससे थोड़ा सा विद ड्यू अपॉलोजी मैं थोड़ा सा उससे डिफ़र करूँगा कि ये ह्यूमन राइट्स को वायलेट किया जा रहा है। जिस तरह एक रिपोर्टर ने वो सवाल पूछा कि जी वहाँ पर सियालकोट में जो इंसिडेंट हुआ एंड एवरीथिंग, सो इस तरह के ही इंसिडेंट को या इसी तरह के वाक़यात को ही ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कहते हैं और ये हो रही है और ये सानिहा नौ मई की आड़ में हो रही है, ये कोर कमांडर हाउस पे हमले की आड़ में हो रही है, ये बाकी जो शहरों के अंदर हुल्लड़बाजी हुई है उनकी आड़ में हो रही है और इसको रोका जाना चाहिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।